Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. This is Kapil Goyal, your educator and mentor for P G physics. तो B B A U की फर्स्ट पीजी मेरिट लिस्ट कई कोर्सेज की कल रिलीज हो गई थी। तो कल देर शाम तक फिजिक्स और केमिस्ट्री की रिलीज हुई थी, बाकी कुछ कोर्सेज की लेट नाइट रिलीज हुई है मेरिट लिस्ट। तो जिन कोर्सेज की मेरिट लिस्ट रिलीज हो गई है उन कोर्सेज का जिनका मैं अभी डिस्कशन करूंगा उनमें है मैथमेटिक्स, जूलॉजी, इंडस्ट्रियल बायोलॉजी और एनवायरमेंटल बायोलॉजी। तो ये कुछ कोर्सेज हैं जिनको मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। बायोटेक की अभी तक आई नहीं है लिस्ट, इसके अलावा लाइफ साइंस की आ गई है तो लाइफ साइंस को भी मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। और बॉटनी की लिस्ट भी अभी नहीं आई है, तो बॉटनी की जब आएगी जब उसको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को कंटिन्यू करें उसके पहले यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिए। सबसे पहले मैं जूलॉजी की बात कर लेता हूँ। जूलॉजी में नंबर ऑफ सीट्स जो हैं वो है अट्ठावन। इसके अलावा excluding fifty eight twelve number of seats paid seats हैं। पेड सीट्स का कई बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है कि पेड सीट्स के लिए कैसे अप्लाई करें। तो पेड सीट्स सबसे लास्ट में अवेल होंगी, यानी कि सब कुछ जब फिल हो जाएगा तो आपको पेड सीट्स ऑफर की जाएंगी। उसके लिए अलग से कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, यूनिवर्सिटी से आपको मेल जाएंगे, आपकी कंसेंट होगी कि आपको एडमिशन लेना है नहीं लेना है, आपसे पूछा जाएगा अगर आपके लो मार्क्स हैं। पेड सीट की फीस हाई है तो जिनकी पेइंग कैपेसिटी है अच्छी खासी तो वो ही अप्लाई, मतलब अपनी कंसेंट देना पेड सीट के लिए। <clears throat> Paid seat की जो फीस है वो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये होगी जूलॉजी के अंदर। लाइफ साइंस के अंदर टोटल नंबर ऑफ सीट्स है fifty, paid seats life science के अंदर नहीं है। तो अगर हम बात करें जूलॉजी के लिए सबसे पहले और लाइफ साइंस के लिए, तो जूलॉजी की जो मेरिट लिस्ट रिलीज़ हुई है उसमें ये जो you are है, you are में मैंने आपको पहले ही बताया है, इसमें ओ बी सी और जनरल के कैंडिडेट, ओ बी सी का यहाँ पर कोई रिजर्वेशन नहीं है तो ओ बी सी वाले बच्चे भी इसी के अंदर आने वाले हैं। और you are में वैसे सभी अलाउ रहते हैं, पर ओ बी सी का मैं खासकर बता रहा हूँ कि ओ बी सी के बच्चे भी इसी के अंदर आएंगे। फिर अगर बात कर लेते हैं जो पहली मेरिट लिस्ट है उसके अंदर you are में नंबर ऑफ सीट्स twenty three, जिसमें से एक सीट चली गई है पी डब्ल्यू डी को, यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड को, तो ये एक सौ उनहत्तर तक आ गया। इसके अलावा इसमें जो टोटल स्टूडेंट्स है बाईस तक दो सौ बयालीस। मुझे नहीं लगता इनमें से कोई दो चार एडमिशन ले तो ले, बाकी उसके अलावा ये खाली जाएगी। जूलॉजी के लिए अगर बात कर रहा हूँ, बायोटेक होता तो मैं फिर भी कह देता ये फिल हो जाएगी, जूलॉजी में ये फिल नहीं होगी तो ये खाली जाएगी। मेरिट लिस्ट फर्स्ट जूलॉजी की मैंने आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री का भी बताया था, फर्स्ट खाली जाएगी, जूलॉजी की ये फर्स्ट भी खाली जाएगी। एस सी में ये खाली जाएगी सारी, नौ सीट्स हैं यहाँ पर एस सी में, नाइन नंबर ऑफ सीट्स हैं टोटल, सारी खाली जाएगी एस सी के अंदर, सॉरी एटीन सीट्स हैं, ऑलमोस्ट सारी खाली जाएंगी एस सी में। एस टी की अगर मैं बात करूं तो एस टी में टोटल नंबर ऑफ सीट्स है टेन, जिसमें से लगभग लगभग छः से छः सीट आपको खाली दिखेंगी। तो नेक्स्ट लिस्ट में आपको छः से सात के अगेंस्ट आपको वेकेंट सीट दिखेंगी या उनके अगेंस्ट आपको बच्चों के नाम दिखेंगे। कोई एडमिशन ले भी लेता है तो वो विड्रॉ होंगे, ये तय है। अगर मैं बात करूं ई डब्ल्यू एस की तो खाली जाएगी ई डब्ल्यू एस सारी, छः के छः सीट खाली जाएंगी ई डब्ल्यू एस की। तो जो भी लोग subjected to providing the average percentage and marksheet of the latest examination graduation latest by five P M, जिन बच्चों के रिजल्ट्स आ गए हैं या जो बच्चों जो जिन बच्चों ने अपना रिजल्ट अपडेट नहीं किया है फाइनल ईयर का, तो वो इस ईमेल आईडी पर छब्बीस अगस्त शाम पाँच बजे तक अपना ग्रेजुएशन का लेटेस्ट रिजल्ट उन्हें भेज सकते हैं। उसके अलावा अब बात कर लेते हैं लाइफ साइंस की। डिपार्टमेंट ऑफ जो लाइफ साइंस के अंदर बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, तो you are के अंदर टोटल नंबर ऑफ सीट्स है ट्वेंटी और इसमें भी एक सीट जो है वो चली गई है पी डब्ल्यू डी को, यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड को वन सिक्सटी नाइन पर। बाकी आप कट ऑफ देख रहे हैं नाइनटीन तक दो सौ अड़तालीस से एक भी एडमिशन नहीं होगा, सब खाली जाएंगे। अगर एडमिशन होते भी तो दो से तीन होंगे, इससे ज़्यादा एडमिशन नहीं होंगे। एस सी में टोटल नंबर ऑफ सीट्स है सेवेंटी सेवन और बहुत हाई मार्क्स हैं, तो मुश्किल से दो से तीन एडमिशन हो तो हो, अदरवाइज सारे एडमिशन कैंसिल होंगे, या अगर होंगे भी तो फी विड्रॉ होगी। एस टी की अगर बात करें तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं एट, जिसमें से one thirty four last cut off है, तो मुश्किल से दो या तीन एडमिशन होंगे, उसके अलावा एडमिशन नहीं होंगे फर्स्ट लिस्ट के अंदर। ई डब्ल्यू एस सारा खाली जाएगा, इतने हाई नंबर पे ई डब्ल्यू एस में कोई एडमिशन यहाँ पर नहीं लेगा, ठीक है। उसके बाद ये डिस्क्वालीफाई कैंडिडेट हैं, लिस्ट है जिनको डिस्क्वालीफाई कर दिया, उनके रीज़न क्यों डिस्क्वालीफाई किया है उनके रीज़न यहाँ पर शाम सामने मेंशन किए हुए हैं रिमार्क्स में, तो वो एक बार लिस्ट चेक कर लेना जो भी स्टूडेंट्स डिस्क्वालीफाई हुए हैं। तो ये तो बात हो गई जूलॉजी और लाइफ साइंस की। बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स में you are category के अंदर जो इन्होंने एडमिशन दिए हैं वो दिए हैं टोटल थर्टी, और अगर इनकी कट ऑफ देखें तो मैथमेटिक्स के हिसाब से तो मतलब मैथमेटिक्स और केमिस्ट्री में कट ऑफ लो चल रहा है, तो ये थर्टी एडमिशन के अगेंस्ट जो लिस्ट है ये आपको सेकंड लिस्ट में भी लगभग इतने ही नाम दिखेंगे। आ, मुश्किल से एक या दो एडमिशन हो तो हों, उसके अलावा लगभग सारे एडमिशन आपको यहाँ पे वापस दिखेंगे। तो फर्स्ट लिस्ट के अंदर मुश्किल से दो या तीन एडमिशन हो सकते हैं, उसके अलावा ये खाली जाएगी फर्स्ट लिस्ट। फिर अगर मैं बात करूँ ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में, तो ई डब्ल्यू एस में टोटल नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर जो है वो है सेवन, और इन सेवन में से भी आपको खाली दिखेंगे। सेवन में से करीबन करीबन दो से तीन एडमिशन होंगे, बाकी खाली होगा। ई डब्ल्यू एस हंड्रेड के नीचे आएगा लास्ट जाते जाते, ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। अगर मैं एस सी कैटेगरी की बात करूँ, एस सी में टोटल नंबर ऑफ सीट्स है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन के अगेंस्ट मुश्किल से अगर आठ या नौ एडमिशन हो तो हो, उसके अलावा खाली जाएगा। मतलब करीबन करीबन सत्रह से अठारह सीट्स के लिए सेकंड जो मेरिट लिस्ट है वो ज़रूर आएगी और तय है या आएगी। फिर उसके बाद करूँ एस टी की, तो एस टी में टोटल नंबर ऑफ सीट्स है टेन। एस टी में ठीक कट ऑफ है, लगभग सभी बच्चों को मेरे हिसाब से ले लिया है, थर्टी सिक्स तक है, परंतु शुरुआत के तीन चार अगर एडमिशन ना भी लें तो कोई फ़र्क नहीं, मतलब मेरे को ऐसा कोई अचंभे वाली बात नहीं होगी। तो अगर मैं बात करूं कि सेकंड लिस्ट में एस टी कैटेगरी में आपको तीन से चार लिस्ट जो लिस्ट वैकेंट सीट के अगेंस्ट बच्चों की लिस्ट है जो आपको दिखाई दे सकती है एस टी में।
फिर यहाँ पर भी जो डिसक्वालीफाई कैंडिडेट है उनका नाम मेंशन है, उनके रीज़न भी मेंशन किए गए हैं क्योंकि क्यों उन्हें डिसक्वालीफाई किया गया है। इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी की बात कर लेते हैं। इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी में अनरिजर्व के अंदर टोटल नंबर ऑफ सीट्स है इलेवन, और क्योंकि इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी एक मतलब यहीं पर अवेलेबल है, इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा गुजरात में है। इसी तरह से एनवायरमेंटल बायोलॉजी भी गुजरात और यहाँ पर अवेलेबल है। तो ये वो बच्चे होंगे जिन्होंने लाइफ साइंस कोर्स से एग्ज़ाम दिया होगा। तो लाइफ साइंस से अगर इनको कोई दूसरा ऑप्शन मिल गया तो ये ले लेंगे, अदरवाइज़ ये छोड़ेंगे। तो ये जो मार्क्स हैं दो सौ सत्तावन, दो सौ छप्पन, ये ऐसे बच्चे होंगे जिनका आपको जूलॉजी में भी नाम देखने को मिल सकता है, आपको इनका लाइफ साइंस में भी देख, नाम देखने को मिल सकता है, इवन बायोटेक की जो कट ऑफ आएगी वहाँ पे भी नाम देखने को मिल सकता है। तो ये किस कोर्स में एडमिशन लेते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि ये लिस्ट आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। फिलहाल अगर इस लिस्ट का मैं बताऊं तो इस लिस्ट में सभी हाई स्कोरिंग वाले बच्चे हैं, तो शायद ये B B A U में एडमिशन ना लें, है ना। कुछ बच्चे तो इनमें से B B A U में एडमिशन ना लें, और B B A U में भी लेंगे तो ये दूसरे कोर्स में इनको आराम से एडमिशन मिलेगा। तो ये जो लिस्ट आपको you are की दिख रही है वापस से बनेगी, यानी कि नेक्स्ट लिस्ट में इतने ही नम जो स्टूडेंट्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर अगर ई डब्ल्यू एस की बात करूँ तो ये हाई है, ये नहीं आएंगे यहाँ पर। एस सी में अगर देखूँ तो एस सी में आठ सीट है, उनमें से ज़रूर आपको एक दो एडमिशन देखने को मिल सकते हैं, बाकी खाली जाएगी। मैं आपको फिर कह रहा हूँ ये लाइफ साइंस कोर्स से इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी के अलावा बहुत सारे कोर्सेज में अप्लाई कर सकते हैं। एनवायरमेंटल में भी ये बच्चे ये आपको देखने को मिल सकते हैं, जूलॉजी में भी, लाइफ साइंस में भी, बायोटेक में भी। तो इनको जहाँ बेटर लगेगा वहाँ एडमिशन लेंगे, फिर वैकेंट करेंगे। फिलहाल इस लिस्ट की बात करूँ तो ये ऑलमोस्ट खाली जाएंगी। इवन जितने भी कोर्सेज हैं जो फर्स्ट लिस्ट के आएंगे वो सारे खाली जाएंगे, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट में सभी बच्चों ने फॉर्म फिल किया होगा जिन्होंने J N U, B H U, D U सब जगह फॉर्म डाला हुआ है, तो उनके नाम भी होंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो वो नाम होंगे तो वो एडमिशन लेने ही नहीं है। तो फर्स्ट लिस्ट इसलिए मैं बोलता हूँ कि खाली जाएगी। अगर एनवायरमेंटल बायोलॉजी की बात करूँ तो ये भी खाली जाएगी। नंबर देख लो आप, दो सौ बासठ, दो सौ छत्तीस, दो सौ छत्तीस, इस पर कोई एडमिशन नहीं लेना है यहाँ पे। नंबर ऑफ सीट्स हालांकि ट्वेंटी है पर एडमिशन नहीं लेंगे, खाली जाएगी। ये दो सौ, दो सौ एक वाले ज़रूर एक बार के लिए एडमिशन ले सकते हैं, परंतु जैसे ही इनको सेकंड प्रेफरेंस मिल गई <clears throat> या हायर ऑर्डर में चले गए तो ये खाली कर देंगे सीट को। तो ये कुछ कोर्सेज का था लिस्ट। ये एक बार मैं और बता देता हूँ आपको एस सी का एनवायरमेंटल बायोलॉजी में। तो ये जो ये हैं ये वाले मार्क्स ये ठीक है, इनको एडमिशन ले लेना चाहिए यहाँ पर। और उसके बाद अगर इन कोर्सेज की बात करूँ तो ये तो सीट खाली करेंगे ये एस सी वाले एनवायरमेंटल बायोलॉजी में। और एस टी में भी अगर आप देखते हैं तो ये इनको ले लेना चाहिए जिनके मार्क्स लो हैं।
तो ये कुछ कोर्सेज के cut off analysis थी B B A U की, जिसमें हमने बात की mathematics, zoology, life science, industrial bio microbiology, environmental microbiology और बाकी जो कोर्सेज हैं लाइक बायोटेक और बॉटनी, इनकी अभी मेरिट लिस्ट रिलीज हुई नहीं है, तो होगी तो मैं बता दूंगा। पौंडीचेरी की जो फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट है वो रिलीज़ हुई है, पर पौंडीचेरी की वेबसाइट एरर चल रहा है तो वेबसाइट डाउन है, ओपन हुई नहीं है। जैसे ही वो ओपन होगी तो मैं उसका भी cut off analysis आपको बता दूंगा। और आज शाम बी एच यू का भी रिजल्ट रिलीज़ होने वाला है, फर्स्ट लिस्ट रिलीज़ होने वाली है, तो उसका भी वेट आ, मतलब जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगी उसका भी मैं कट ऑफ आपको ज़रूर अपडेट करूंगा। तो जिन भी लोगों ने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर दें।